आज हम भिंडी की बहुत ही आसान, सिंपल और बहुत ज़्यादा टेस्टी सब्जी बनाएँगे। अगर आपको आज की ये भिंडी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Bhindi Ki Sabji बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम भिंडी ली है। भिंडी को अच्छे से धोकर, सुखाकर इसे एक एक इंच के टुकड़ों में कट कर लिया है। अब हम इस पर कुछ मसाले डालेंगे। दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। साथ ही इसमें आधा चम्मच कसूरी मेथी और दो चम्मच तिल डालेंगे। तिल का स्वाद इसमें बहुत ही अच्छा आता है। अब इसमें दो चम्मच बेसन डालेंगे। मैं यहाँ पर कच्चा बेसन ही इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम इन सभी को भिंडी में अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी हम इसमें नमक नहीं डालेंगे। अभी नमक डालने पर भिंडी चिपचिपी हो जाएगी। देखिए, मैंने मसालों को और बेसन को भिंडी में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम कढ़ाई में दो से तीन टेबलस्पून के करीब ऑयल लेंगे। ऑयल के गर्म होने के बाद इसमें एक चौथाई चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच जीरा और एक चुटकी हींग डालेंगे। अब हम जीरा के अच्छे से चटकने तक इन्हें भुन लेंगे। मसालों के भुन जाने के बाद इसमें भिंडी डाल देंगे। अब भिंडी को अच्छे से मिक्स कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे कुछ कुछ देर में चलाते हुए पाँच से छः मिनट तक पका लेंगे। यहाँ पर आप गैस का फ्लेम लो पर ही रखें। अगर आप गैस का फ्लेम मीडियम या हाई कर देंगे तो हमने इसमें बेसन डाला है जो बहुत ही जल्दी जल जाएगा। भिंडी को पकाते हुए हमें अब लगभग छः मिनट हो चुके हैं। अब भिंडी सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तक कुक हो चुकी है। अब हम इसमें एक बारीक कट किया हुआ प्याज और दो कट की हुई हरी मिर्च डालेंगे। साथ ही नमक भी डाल देंगे। अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे और सब्जी को तीन से चार मिनट तक और पका लेंगे। इतनी देर में प्याज भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। देखिए, सब्जी को पकाते हुए हमें अब चार मिनट हो चुके हैं। अब भिंडी अच्छे से पक चुकी है, साथ ही प्याज भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें एक चम्मच अमचूर पाउडर और थोड़ा कट किया हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए, भिंडी एकदम खिली खिली है, बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं है। अब भिंडी की चटपटी बेसन वाली सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, साथ ही बनाने में बहुत ज़्यादा आसान है। अब आप भिंडी की इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें।
आज हम घर के सिंपल मसालों से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी dahi bhindi बनाएंगे। जिन लोगों को भिंडी खाना पसंद है उन्हें ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। dahi bhindi बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम भिंडी ली है। भिंडी को अच्छे से धोकर पोंछकर इसे अच्छे से सुखा लिया है। अब हम भिंडी को इस तरह से दो भागों में कट कर लेंगे। अब भिंडी में इस तरह से एक कट लगाएंगे। अब हम इसे इस तरह से खोलकर चेक भी कर सकते हैं कि भिंडी में कोई कीड़ा तो नहीं है। इस तरह से आप भिंडी को अपने हिसाब से दो या तीन भाग में कट कर सकते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पर भिंडी को कट कर लिया है। अब हम कढ़ाई में थोड़ा ऑयल लेंगे और ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब हम भिंडी को चलाते हुए इसे लगभग 60 टू 70% तक पका लेंगे। देखिए, भिंडी को पकाते हुए मुझे अब लगभग 7 से 8 मिनट हो चुके हैं। अब भिंडी अच्छे से पक चुकी है, इसका कलर भी पहले से चेंज हो गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। अब हम उसी कढ़ाई में थोड़ा ऑयल लेंगे और ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। ऑयल के गर्म होने के बाद इसमें एक चम्मच जीरा और थोड़ा हींग ऐड करेंगे। अब जीरा को अच्छे से चटकने तक भून लेंगे। जीरा के भुन जाने के बाद हम इसमें दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज ऐड करेंगे। अब हम प्याज पर अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इसे भून लेंगे। देखिए, अब प्याज अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें दो कट की हुई हरी मिर्च और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। इन सभी को हम आधा मिनट तक लो फ्लेम पर भून लेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर और अच्छे कलर के लिए एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें वरना स्किप कर दें। अब इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और केवल 10 सेकंड के लिए पकाएंगे, इससे ज़्यादा हम इन्हें नहीं पकाएंगे। 10 सेकंड के बाद हम इसमें तुरंत ही थोड़ा पानी ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और मसालों को अच्छे से पका लेंगे। सब्जी को स्वादिष्ट बनाने के लिए मसालों का अच्छे से पकना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए, अब मसालों को पकते हुए लगभग तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर एक कद्दूकस किया हुआ टमाटर ऐड करेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और टमाटर को हम लगभग तीन से चार मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। देखिए, अब टमाटर और मसाले अच्छे से पक चुके हैं, इनसे ऑयल रिलीज़ होने लगा है। अब हम इसमें दही डालेंगे। इसके लिए हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और कढ़ाई को थोड़ा ठंडा होने देंगे। देखिए, अब कढ़ाई थोड़ी ठंडी हो चुकी है। अब मैं इसमें आधा कप के करीब दही डाल रही हूँ। दही को मैंने अच्छे से फेंट कर लिया है। अब हम दही को मसाले में अच्छे से मिक्स कर देंगे।
दही को मिक्स करने के बाद हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और इसे लगातार चलाते हुए इसमें एक उबाल आने तक इसे पका लेंगे। दही को चलाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, वरना दही जो है फट जाएगा। देखिए, अब दही में अच्छा सा उबाल आ गया है। अब हम इसे ढककर लगभग तीन से चार मिनट तक और पका लेंगे। देखिए, अब दही भिंडी के लिए मसाला अच्छे से पक चुका है। अब इसमें आधा चम्मच कसूरी मेथी, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें आधा कप के करीब पानी ऐड करेंगे। अगर आप इसे ड्राई बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर पानी को स्किप कर दें। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। देखिए, अब ग्रेवी में अच्छा सा उबाल आ चुका है। अब हम इसमें फ्राई की हुई भिंडी ऐड करेंगे और इसे हल्के हाथों से मिक्स कर देंगे। अब हम इसे ढककर भिंडी को लगभग छः से सात मिनट तक पका लेंगे। देखिए, अब सात मिनट के बाद भिंडी अच्छे से पक चुकी है। ये बहुत ही अच्छी लग रही है। अब हम इसे और ज़्यादा नहीं पकाएँगे क्योंकि ये सब्ज़ी ठंडी होने के बाद और ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। अब हम इसमें थोड़ा कट किया हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और इसे मिक्स कर देंगे। अब दही भिंडी की लाजवाब सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। ये जितनी अच्छी लग रही है खाने में, उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। तो अब आप इस रेसिपी को अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।
आज हम भिंडी और आलू की एकदम टेस्टी ग्रेवीदार सब्जी बनाएँगे। सब्जी झटपट से बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Tasty Veg Food पर। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करें। भिंडी आलू की स्वादिष्ट सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम भिंडी ली है। इन्हें अच्छे से धोकर पोंछ लिया है। अब हम भिंडी के आगे और पीछे वाले पार्ट को कट करके अलग कर देंगे और इसमें एक कट लगा लेंगे। अब हम भिंडी को खोलते हुए इसे चेक कर लेंगे कि इसमें कोई कीड़ा तो नहीं है। जो भिंडी बड़ी है उसे हम दो पार्ट में कट कर लेंगे। देखिए, मैंने यहाँ सारी भिंडी को कट कर लिया है। अब मैंने यहाँ दो बड़े साइज़ के आलू को इस तरह से बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। अब यहाँ मैंने 200 ग्राम फ्रेश और कम खट्टा दही लिया है। आप यहाँ ताज़ा दही इस्तेमाल करें, अगर दही खट्टा होगा तो सब्जी का टेस्ट पूरी तरह से बिगड़ जाएगा। अब हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, अच्छे कलर के लिए आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच नमक और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अब इन सभी मसालों को दही में मिक्स करते हुए दही को अच्छे से फेंट लेंगे।
अब मैं इसमें एक बड़े साइज़ का तला हुआ प्याज डाल रही हूँ। यहाँ मैंने प्याज पर अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इसे तल लिया है। अब इसे दही में अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसे साइड में रख देंगे और कढ़ाई में टू टेबलस्पून के करीब ऑयल लेंगे और ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। ऑयल के गर्म होने के बाद इसमें कट किए हुए आलू डालेंगे और इसे ढककर तीन से चार मिनट तक फ्राई कर लेंगे। चार मिनट के बाद अब आलू अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, अब इन्हें निकाल लेंगे। अब इसी ऑयल में भिंडी डालेंगे और भिंडी को भी तीन से चार मिनट तक फ्राई कर लेंगे। चार मिनट के बाद अब भिंडी भी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे साइड में कर देंगे, हमें यहाँ पर भिंडी को निकालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसमें आधा चम्मच जीरा, आठ से दस साबुत काली मिर्च, दस से पंद्रह मेथी दाना और एक चुटकी हींग डालेंगे। अब मसालों को अच्छे से चटकने देंगे। मसालों के चटकने के बाद इसमें बनाया हुआ मसालों और दही का पेस्ट डालेंगे। साथ ही इसमें फ्राई किया हुआ आलू भी डाल देंगे। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें दो कट की हुई हरी मिर्च और एक बारीक कट किया हुआ टमाटर डालेंगे। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे ढक कर पाँच से छः मिनट तक पका लेंगे। देखिए, इसे पकाते हुए हमें छः मिनट हो चुके हैं। अब मसाले अच्छे से पक चुके हैं। अब इसमें आधा चम्मच कसूरी मेथी और आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। साथ ही इसमें आधा गिलास पानी डालेंगे। अगर आप सब्जी में ज़्यादा ग्रेवी चाहते हैं तो यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा पानी डाल सकते हैं। अब इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और सब्जी को ढककर तीन से चार मिनट तक और पका लेंगे। सब्जी को पकाते हुए अब चार मिनट हो चुके हैं। अब सब्जी अच्छे से पक चुकी है और देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है। अब इसमें थोड़ा कट किया हुआ हरा धनिया डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब भिंडी आलू की मज़ेदार ग्रेवी वाली सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे रोटी या राइस के साथ खाएं, दोनों के साथ ही ये बहुत अच्छी लगती है। साथ ही ये झटपट से बनकर तैयार हो जाती है। तो अब आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। आज हम बेसन वाली भिंडी बनाएंगे। सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं होती। इसे हम घर के सिंपल मसालों से और बहुत कम ऑयल में बनाकर तैयार करेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tasty Veg Food पर। अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करें। बेसन वाली भिंडी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम भिंडी को इस तरह से कट कर लिया है।
अब हम कढ़ाई में दो टेबलस्पून के करीब ऑयल लेंगे। ऑयल के गर्म होने के बाद इसमें आधा चम्मच राई और आधा चम्मच जीरा डालेंगे। अब इन्हें अच्छे से चटकने देंगे। राई और जीरा के चटकने के बाद इसमें एक बड़ा चम्मच कट किया हुआ लहसुन डालेंगे। अब आप लहसुन पर अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इसे भुन लीजिए। देखिए, अब लहसुन अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें एक बड़े पीसेस में कट किया हुआ प्याज डालेंगे। साथ ही दो कट की हुई हरी मिर्च भी डाल देंगे। अब हम प्याज को थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक भूनेंगे। यहाँ प्याज को ज़्यादा नहीं पकाएँगे। एक से डेढ़ मिनट के बाद अब प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें सूखे मसाले डालेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी डालेंगे। अब इन मसालों को लो फ्लेम पर दो मिनट तक भुन लेंगे। देखिए, मसालों को भुनते हुए हमें दो मिनट हो चुके हैं। अब मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें कट की हुई भिंडी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी हम इसमें नमक नहीं डालेंगे, हम बाद में नमक डालेंगे, वरना भिंडी जो है चिपचिपी हो जाएगी। अब हम भिंडी को बिना ढके थोड़ा सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। कुछ कुछ देर में इसे चलाते रहेंगे ताकि मसाले नीचे लगे नहीं। देखिए, अब भिंडी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है और इसकी नमी भी कम हो गई है। अब इसमें नमक ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब मैंने यहाँ पर चार चम्मच कच्चा बेसन लिया है, इसे हम डाल देंगे। अब इसे भिंडी में अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसे ढककर चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। आप बीच में इसका ढक्कन हटाकर इसे एक से दो बार चला दीजिएगा, वरना बेसन जो है नीचे से लग जाएगा। पाँच मिनट के बाद अब भिंडी और बेसन दोनों ही अच्छे से पक चुके हैं। अब इसे एकदम चटपटा बनाने के लिए इसमें आधा चम्मच अमचूर पाउडर और थोड़ा कट किया हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब चटपटी बेसन वाली भिंडी बनकर बिल्कुल तैयार है। देखिए, सब्जी एकदम खिली खिली बनी है, भिंडी बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं है। ये सब्जी एकदम चटपटी और टेस्टी बनती है। इसे हमने घर के सिंपल मसालों से और बहुत कम ऑयल में बनाकर तैयार किया है। तो अब आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।